नमस्ते किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो में हम जानेंगे डेयरी फार्म कैसे स्टार्ट करें और डेयरी फार्म स्टार्ट करने में कितना खर्चा आता है, साथ में हम एक साल में डेयरी फार्म से कितना कमा सकते हैं। तो आज के टॉपिक में हम बात करेंगे पाँच गायों का छोटा डेयरी फार्म बनाने में कितना खर्चा आता है और हम उससे कितना बचा पाते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो किसान भाइयों, डेयरी फार्म शुरू करने में दो प्रकार में हमें खर्चा करना होगा। तो सबसे पहले डेयरी का कंस्ट्रक्शन, उसमें शेड, जो गायों को चारा खाने की खुरली, साथ में कंक्रीट का नीचे बिस्तर और साथ में उसके ऊपर रबर मैट, मिल्किंग मशीन और चारे के कुट्टे करने का मशीन, इन सब का खर्चा हमें जोड़ना होगा। तो सबसे पहले शेड डिज़ाइन पर हम बात करेंगे। तो पाँच गायों का डेयरी फार्म स्टार्ट करने के लिए हमें 25 फीट लंबा और 24 फीट का चौड़ा शेड बनाना होगा। तो उसके लिए हमें 12 फीट लंबे और 4 फीट चौड़े पतरे के 14 शीट चाहिए। उनका लगभग खर्चा आएगा हमें 16 से सत्रह हज़ार रुपये के लगभग। और उसको खड़ा करने के लिए हमें पिलर पाइप की ज़रूरत होगी आठ, तो उसका खर्चा हमें आ जाएगा समथिंग दस हज़ार के आसपास। वो स्ट्रक्चर खड़ा करने के लिए जिसके ऊपर हम प्लास्टिक की शीट लाएंगे लगाएंगे, उसके लिए हमें चाहिए दो इंच के स्क्वायर या राउंड पाइप। उसका लगभग खर्चा हमें आ जाएगा साढ़े बारह या तेरह हज़ार के आसपास। और इसको प्लस करेंगे हम बनाने का खर्चा विथ थोड़ा बहुत नट बोल्ट और वाइज़र का खर्चा मिला के एक्स्ट्रा खर्च, वो हमें दस हज़ार के आसपास आ जाएगा। तो सोलह हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार, दस हज़ार, इन सबको मिला के हमें शेड बनाने में लगभग पैंतालीस से लेकर पचास हज़ार रुपये का आसानी से खर्चा आ जाएगा। उसके बाद खुरली, यानी कि हम गायों को जहाँ पर चारा डालेंगे वो खुरली का खर्चा हमें इसमें जोड़ना होगा। तो हमें इसके लिए 24 फुट लंबी खुर्ची बना खुरली बनानी पड़ेगी। तो उसका हमें लगभग रेडीमेड हम लेते तो खर्चा आएगा सात से आठ हज़ार रुपये के समथिंग। उसके बाद गायों को जहाँ पर हम बांधेंगे उसके नीचे हमें कंक्रीट करना पड़ेगा। तो वो 10 बाय 10 फीट चौड़ा और 24 फीट लंबा हमें कंक्रीट करना होगा। तो इसको बनाने के लिए लोहे के सरिये, बालू, सीमेंट, क्रशिंग स्टोन और प्लस में जो बनाने की खर्च बनाने का खर्चा है वो सब मिला के पंद्रह से बीस हज़ार रुपये हमें आ जाएगा। उसके बाद गाय हम बांध के रखेंगे तो हमें उसके लिए कंक्रीट के ऊपर रबर मैट बिछानी पड़ेगी, वो हमें पाँच से छः सीट चाहिए। तो दो से सवा दो हज़ार के समथिंग एक शीट आता है। तो ये लगभग बारह से तेरह हज़ार के आसपास हमें रबर मैट का खर्चा आएगा। उसके बाद दूध निकालने के लिए हमें एक मिल्किंग मशीन चाहिए। वो हम सिंगल बकेट की भी अगर लेते तो वो आसानी से तीस से पैंतीस हज़ार में हमें आसानी से मिल जाती है। उसके बाद हमारा कंस्ट्रक्शन का खर्चा आ जाएगा तो वो चारा कुट्टी के आसपास मशीन पे। तो वो लगभग एक मशीन पे हमें बीस हज़ार के आसपास खर्चा आ जाएगा। तो शेड, खुरली, फर्श या concrete, rubber mat, milking machine और चारा कुट्टी, इन सबको जोड़ के हमारा लगभग कंस्ट्रक्शन पर एक लाख चालीस हज़ार से डेढ़ लाख के आसपास मोटा मोटा खर्चा आ जाएगा। यानी कि ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फुट के एवरेज से हम कंस्ट्रक्शन पे खर्चा जोड़ेंगे। तो उसके बाद ये हुआ कंस्ट्रक्शन का हमें खर्चा। उसके बाद हमारा खर्चा आ जाएगा गाय परचेसिंग पे। अगर हम पाँच गाय खरीदते हैं अठारह से बीस लीटर वाली या बीस प्लस वाली तो हमें साठ से सत्तर हज़ार रुपये एक गाय पे खर्चा आ जाएगा। तो गाय खरीदी में हमें तीन से साढ़े तीन लाख लाख के आसपास एक अनुमान खर्चा आ जाएगा। यानी कि कंस्ट्रक्शन और गाय की खरीदारी पर हमें दोनों को जोड़कर साढ़े चार लाख से लेकर पाँच लाख के बीच में खर्चा आ जाएगा। ये तो हो गया खर्चा। अब करेंगे बात मुनाफे पे, यानी कि कमाई में। इसमें हम लेबर कॉस्ट और घर का चारा पकड़ते हैं, इसके कारण हम वो खर्चा नहीं जोड़ेंगे, इसे ज़ीरो पकड़ेंगे। और खाद घर के लिए मिलेगी तो इसको बेचने पर भी हमें मुनाफा हो जाएगा, तो हमें चारे का और लेबर कॉस्ट का खर्चा इसमें नहीं पकड़ना है। तो 20 लीटर वाली हम पाँच गाय लेंगे तो एक साल में एक गाय एक ब्यात में चार हज़ार लीटर की समथिंग हमें दूध मिलेगा। अच्छे रख रखाव और अच्छे आहार हम अगर गायों को देते हैं तो चार हज़ार के समथिंग हमें एक ब्यात में एक गाय का दूध मिलेगा। तो पाँच गायों का हमें बीस हज़ार लीटर के आसपास एक साल का दूध मिलेगा। तो आज का रेट है तीस से लेकर पैंतीस रुपए के आसपास। तो हम तीस रुपये रेट पकड़ते हैं क्योंकि रेट कम ज़्यादा होता रहता है। तो ये छः लाख रुपए के आसपास हमारा दूध का पैसा आ जाएगा। तो इसमें फीड और मिनरल और मेडिसिन का खर्चा हमें काटना होगा। तो छः लाख में से हम गाय का फीड, मिनरल और एक्स्ट्रा खर्चा निकालेंगे। तो एक लीटर दूध को हमें कम से कम पर डे का 300 ग्राम फीड चाहिए। तो एक गाय एक साल में 12 लाख ग्राम के आसपास फीड खाएगी, यानी कि 1200 केजी। तो फीड की कॉस्ट भी हम अगर तीस रुपए के आसपास पकड़ते तो एक गाय एक साल में छत्तीस हज़ार के आसपास फीड खाएँगी और हमें एक लीटर दूध पे चार ग्राम या पाँच ग्राम के समथिंग मिनरल देना होगा। तो कम से कम डेढ़ सौ किलोग्राम के आसपास एक गाय एक साल में मिनरल खाएगी। तो मिनरल का कॉस्ट पर केजी हंड्रेड रुपये अगर हम पकड़ेंगे तो वो पंद्रह हज़ार के समथिंग मिनरल एक बैत में खा जाएगी। तो इन दोनों को मिलाकर हमारा फ़ीड और मिनरल का खर्चा आ जाएगा एक गाय पे एक साल का पचास हज़ार के समथिंग। और साथ में हम थोड़ा एक्स्ट्रा खर्चा पकड़ेंगे मेडिसिन वगैरह का तो ये दस हज़ार के आसपास जाता है। तो साठ से लेकर पैंसठ हज़ार हमारा एक गाय पे एक साल में फ़ीड, मिनरल और मेडिसिन पे मोटा मोटा खर्चा आ जाएगा। तो पाँच गाय का दूध की कमाई हमें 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 मिली छः लाख, उसमें से हमें तीन से साढ़े तीन लाख रुपए खर्चा निकालना होगा। तो इसमें अगर हम आ, के, केवल मुनाफा पकड़ेंगे तो वो ढाई लाख के आसपास आ जाएगा। तो इतना अगर हमें मुनाफा मिलता है तो डेयरी बिजनेस एक प्रॉफिट में होता है। मगर दूध के रेट गिरना, गायों की बीमारियाँ या न्यूट्रिशन अच्छा ना होना, मैनेजमेंट अच्छा ना होना या और कुछ भी कारण इसे कम ज़्यादा करेंगे। तो ये एक हमें थ्योरेटिकली मोटा मोटा मुनाफा कितना पाँच गाय से हमें मिल सकता है, इसके बारे में आज चर्चा की। तो किसान भाइयों, यहीं पे हम रुकते। ये वीडियो आपको पसंद आई तो अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तब तक के लिए रुकते यहीं पे। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।